Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So आज की एक ग्लॉसी मेकअप लुक का ट्यूटोरियल हम लेकर आए हैं आपके लिए। आपको सिखाने वाले हैं ये बहुत सुंदर सा ग्लॉसी मेकअप। और इस लुक के बारे में एक ख़ास बात है, that is ये हमने सारी लुक शुरू से लेके एंड तक ब्रांड यूज़ करा है और उस ब्रांड का नेम है Recode.
एक ही
Recode have been one of my very very favourite brand. तो चलिए बिना किसी देर किए शुरू करते हैं सबसे पहले स्टेप के साथ। तो जो पहला स्टेप है that is cleansing. हम कोई भी मेकअप करने से पहले अपने फेस के ऊपर अच्छे से क्लीन करते हैं। एंड जो क्लिनजर मैं इसमें यूज़ कर रहा हूँ this is cleansing balm by Recode. ये जिस तरीके से हमारी लिप बाम होती है उसी तरीके से ये क्लिनजिंग बाम है। इसको हम फेस को क्लीन करने में ये हमारी मदद करती है। और साथ में अगर आप मेकअप वेयर कर रहे हैं और अगर आप चाहते हैं कि आप अपना मेकअप को रिमूव करें तो इसके साथ आप बहुत ही ईजिली बाम के साथ मेकअप को रिमूव कर सकते हैं। बाम अप्लाई करने के बाद कोई वेट वाइप से आप इसको क्लीन कर सकते हैं प्रॉपरली। एंड उससे पहले मैं आपको नेक्स्ट स्टेप के बारे में बताऊं, अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और अपने मेकअप आर्टिस्ट फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिए। So next step is toner. जो टोनर मैं यूज़ कर रहा हूँ that is hyaluronic acid glow mist. ये मेरा one of the best and favourite toner है और इसको हमने यूज़ करा है एक्टिवेट करके, शेक करके। And the third product which I am using is moisturiser by Recode. जो ये रिकोड का मॉइस्चराइज़र है this is goat milk. इसके जो प्रॉपर्टीज़ हैं this is paraben free और ये मॉइस्चराइज़र बहुत ही स्मूथ है और बहुत ही अच्छे से आपके मेकअप को कैरी करता है all day long. So this is one of my very favourite moisturisers. And guys, आप हमें Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। Instagram की आईडी नीचे मेंशन है, आप हमें वहाँ पर जाके फॉलो ज़रूर करें। एंड उसके बाद जो मॉइस्चराइज़र के बाद अगला स्टेप है that is primer. Primer लगाना बहुत ही ज़रूरी है और इस वीडियो में जो दिखाया गया है primer that is mattifying Ace of Base and ये मेरा शुरू से ही फेवरेट रहा है। और इस प्राइमर की ये बेनिफिट्स हैं कि ये आपके पोर्स को ब्लर आउट कर देती है और अगर आपकी कोई भी स्कार्स या ओपन पोर्स है तो उसको ब्लर आउट करेगी और ये अच्छा सा एक बैरियर मेंटेन रखती है आपके मेकअप एंड स्किन में। तो प्राइमर लगाने के बाद, अच्छे से अप्लाई करने के बाद हमारा नेक्स्ट काम होता है अपने जितने भी कलर करेक्शंस करनी है, फेस पे कोई भी पिगमेंटेशन है, डार्क सर्कल्स है, हाइपर पिगमेंटेशन है, कोई भी प्रॉब्लम है, उन्हें हाइड करना। सो, उन्हें हाइड करने के लिए हम दो तरीक़ों से उन्हें हाइड कर सकते हैं। One is colour correctors and second is dark concealers. जो हमने यहाँ पे यूज़ किया है that is a yellow colour corrector because इनके फेस के ऊपर ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं है, तो हमने लाइट कलर करेक्टर के साथ इनकी प्रॉब्लम्स को हाइड करा है। एंड आप इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि जितनी भी ज़्यादा डार्क प्रॉब्लम होगी उतना ही ज़्यादा आप डार्क कलर करेक्टर यूज़ करेंगे एंड जितनी लाइट प्रॉब्लम होगी उतना ही ज़्यादा हम लाइट कलर करेक्टर को यूज़ करेंगे उस प्रॉब्लम को हाइड करने के लिए। सो आफ्टर हाइडिंग हम रिकोड के ब्यूटी ब्लेंडर के साथ इसको ब्लेंड आउट करेंगे फेस के ऊपर। और ब्यूटी ब्लेंडर को यूज़ करने से पहले मैंने डैम करा है। डैम का मतलब है Not wet and not even dry और इसको हम फेस के ऊपर अच्छे से ब्लेंड आउट करेंगे अपने कलर करेक्टर को और बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट प्रेशर देंगे, बिल्कुल भी ज़्यादा हार्ड नहीं देंगे, नहीं तो वो वहाँ से उठ जाएगा। और जो फाउंडेशन हम यूज़ कर रहे हैं this is we stole the show foundation by Recode ये H D luminous matte foundation है। और साथ में मैंने जितने भी ब्रशेज़ यूज़ करे हैं पूरी वीडियो में that these brushes are also from Recode और ये ब्रशेज़ की वीडियो स्पेशली हमारे चैनल पे आ चुकी है। आप वीडियोस ध्यान से देखिए। ब्रशेज़ की नॉलेज अगर आपको चाहिए कि रिकोड के ब्रशेज़ किस तरीके से काम करते हैं if you want to know तो आप प्लीज़ इस वीडियोस को हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और बाकी वीडियोस भी आप देख सकते हैं। और इसको हमने ब्रश के साथ this is a foundation blending brush उसको लगाने के बाद हमने ब्लेंड करा है अपनी फाउंडेशन को अपने वेरी लाइट वेट हैंड्स के साथ। और जो फाउंडेशन का जो हमने शेड यूज़ करा है this is very very natural close to the skin और बहुत ही नेचुरल फाउंडेशन यूज़ करा है। एंड उसके बाद हम यूज़ कर रहे हैं एस ऑफ़ बेस के कंसीलर्स जो कंसीलर्स के जो शेड्स हैं, वो स्किन से two to three shades lighter हैं। आपको हमेशा हाईलाइटिंग पॉइंट्स के लिए concealer light weight three to four shades lighter than the skin tone shades लेने चाहिए। सो, कंसीलर को हम लगाते हैं अपने हाईलाइटिंग पॉइंट्स पे और मैंने यहाँ पे दो कंसीलर्स को मिक्स करके यूज़ किया है because एक कंसीलर जो हमारा है that is little bit warm undertone और जो हमारा दूसरा कंसीलर है वो है हट हल्का सा कूल अंडरटोन में। सो, दोनों को मिक्स करके एक बहुत ही अच्छा न्यूट्रल अंडरटोन बनता है और मिक्स करके जो रिज़ल्ट था that was amazing और इसको हमने ब्लेंड आउट किया है बहुत ही हल्के हाथों से with the help of our beauty blender जो ब्यूटी ब्लेंडर हमने यूज़ किया है that is also from Recode और जो इसके एरियाज़ हैं जहाँ पे हमने इसको अप्लाई करा है that is centre of our forehead bridge of our nose cupid's bow area chin and under eyes और इसको हम अच्छे से ब्लेंड करेंगे। एंड मेकअप में blending is the only key to have a good base आप बेस को आइस मेकअप को, हर चीज़ को अच्छे से अगर आप ब्लेंड करते हैं, तभी आपका मेकअप जो लुक है लास्ट में वो बहुत अच्छी आती है। So the next step which we are using is Ace of Base का लॉन्ग लास्टिंग मूस ब्लशर ये मूस ब्लशर है जो हम अप्लाई करने वाले हैं and shade is little bit peachy so so, अगर आप ब्लशर की एप्लीकेशन कर रहे हैं and you want to know कि आपके ब्लशर का कौन सा एप्लीकेशन किस तरीके से होता है so let me tell you blusher हमेशा लगते हैं आपके फेस की शेप के अकॉर्डिंग अगर आपका फेस गोल में आता है तो then I you will be going to apply your blusher on the temples तो ये डिफरेंट डिफरेंट जो शेप्स के फेस के जो शेप्स हैं उनकी डिफरेंट डिफरेंट मैपिंग होती है।
To achieve a good uplifted face. So upliftment हमारी ब्लशर के ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है। And the next step which we are using is next product is our translucent powder. So अभी तक हमने जो करा that was creamy and powdery products. So उसके बाद जो हम यूज़ कर रहे हैं this is powder, translucent powder by Recode. इसको हम अप्लाई कर रहे हैं with the help of powder puff. And उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप आता है which is highlighting and contouring. So अपने फेस को चिजल दिखाने के लिए एंड प्रॉपर शेप देने के लिए we are going with contouring. Contouring के जो एरियाज़ हैं हम इसके लिए स्पेशल एक वीडियो बनाएंगे जिसके अंदर हम कंटोरिंग को बहुत ही अच्छे से समझाएंगे, एक्सप्लेन करेंगे। सो कंटोरिंग के लिए भी हमने two to three shades darker colour choose करा है। And after contouring we are going with blusher. So this is the blush palette from Recode और इसके जो ब्लशर्स हैं ये हाईली पिगमेंटेड हैं, बहुत ही अच्छा पिगमेंट है और पिगमेंट के साथ साथ हल्की सी शीन है, like, like this is little bit luminous, जो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है हमारे कैनवस पे, हमारे बेस पे। So I am in love with this blush palette and इसके अंदर सिक्स डिफरेंट कलर्स आते हैं। You can choose your blusher colour according to your skin complexion. अगर आपको लगता है कि आपकी स्किन थोड़ी सी डार्कर है कॉम्प्लेक्शन तो आप थोड़ा डार्क ब्लशर जो है कलर वो आप यूज़ कर सकते हैं। सो, जो अब बात करते हैं हाईलाइटर की। हाईलाइटर यहाँ पे सिल्वर कलर का अवेलेबल है हाईलाइटिंग एंड कंटोरिंग पैलेट में और आप वीडियो में देख सकते हैं, just look at the shine only in single swatch, बहुत ही अच्छा शाइनी बेस हमारा रेडी हो चुका है। एंड उसके बाद हम यूज़ कर रहे हैं mousse matte lipstick by Recode and इसका जो शेड मैंने चूज़ करा है this is little bit peachy pink. तो अभी हमने न्यूड लिप पर लगाया है एंड आइस मेकअप हम पहले से ऑलरेडी कर चुके थे एंड इस तरीके से हमारा लिप पर लग चुका है, बहुत ही अच्छी लुक आ रही है। एंड उसके बाद last but not the least prep set glow as a makeup fixer हम इसको यूज़ करने वाले हैं। सो प्रोडक्ट को यूज़ करने से पहले हम एक्टिवेट ज़रूर करेंगे, उसे शेक ज़रूर करेंगे एंड आफ्टर that हमने इसको अच्छे से फिक्स करा है अपने मेकअप को। And here is our final look. I hope आपको ये बहुत ही सुंदर लगा होगा ग्लोसी मेकअप लुक। और इस लुक में हमने सारे प्रोडक्ट्स यूज़ करे हैं रिकोड से। सो I hope आपको पसंद आया होगा। हमारी वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर करिए एंड सब्सक्राइब ज़रूर।